Hi everyone, welcome to Infinitesimal. My name is Rajan. आज के इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं एडिटोरियल एनालिसिस का सही तरीका क्या होगा। तो सही तरीका क्यों लिख रहे हैं? देखो, जनरली जो मैंने बच्चों से बात की है वो ये कहते हैं कि सर सुबह जब हम उठते हैं ना तो हमारा पहला टारगेट होता है कि एडिटोरियल एनालिसिस कर लें, और उसमें सर जब हम करने बैठते हैं तो एक सिंगल एडिटोरियल को पढ़ने में कई बार सर 45 मिनट लग जाता है, और ऐसा होता है कि समझ में भी नहीं आया। कई बार तो सर एक घंटा भी ज़्यादा लग जाता है, उसमें भी हमें बहुत सारे वर्ड हैं जो पता ही नहीं चलते, और एडिटोरियल भी अगर मान लो आपका तीन चार पैराग्राफ का है तो एक ही पैराग्राफ ऑलमोस्ट समझ आता है। अगर ये प्रॉब्लम है तो ये गलत तरीका है, इतना टाइम नहीं लगना चाहिए आपको। इसका मतलब आप गलत कुछ कर रहे हैं, तो वो मैं आपको सही बताने वाला हूँ कि क्या सही तरीका है। ऑल्सो एक दूसरे तरीके के स्टूडेंट है वो क्या करते हैं, एडिटोरियल एनालिसिस को वीडियो के हेल्प से करते हैं। फोर्टी फाइव मिनट आप देखोगे एक घंटा तक एडिटोरियल एनालिसिस चल रहा है। ये एक और गलती देखी है कि उसमें क्या होता है कि पहले आपको सारे वर्ड्स का मीनिंग बता दिया जाता है। हमारे टीचर कहा करते थे कि अगर आपको कोई एक एग्जाम के लिए प्रिपरेशन करना है ना तो उसके फॉर्मेट के अकॉर्डिंग प्रिपरेशन कीजिए। तो क्या आप मुझे बताइए, जब आरसी आपकी खुलती है तो उसके ऊपर सारे उस पैसेज के वर्ड मीनिंग पहले से लिखे होते हैं? नहीं। तो जब आपको पहले से पता नहीं होता है वहां पे और उसके बाद आपको रीड करना है, तो आप अभी एडिटोरियल एनालिसिस में वो क्यों कर रहे हैं? उससे आप कुछ सीख पाओगे? अगर मैं आपको मान लो एक बहुत हार्ड सा यहाँ पे एडिटोरियल दे देता हूँ, मान लीजिए यहाँ पे मैं ये एक बहुत ही हार्ड सा एडिटोरियल आपको यहाँ पे दे दिया, और उससे पहले मैंने आपको क्या कर दिया ना, सारे वर्ड का मीनिंग बता दिया, तब तो ये हार्ड बचा ही नहीं आपके लिए। और क्या हुआ कि यहाँ पे मान लो मैंने आपको दस पंद्रह वर्ड आज बता दिए, अब कल भी मैं आपको दस पंद्रह वर्ड बताने वाला हूँ, फिर परसों भी दस पंद्रह वर्ड बताने वाला हूँ, तो आपको क्या लगता है कि ये सारे वर्ड आपको एक ही दिन में याद हो जाएंगे? नहीं। जीके के बारे में सोचो ना, जीके आप एक दिन में पढ़ते हो तो दस दिन तक याद रहता है क्या? नो, फिर से रिवाइज करना पड़ता है ना। अब इसका कितनी बार रिवाइज करते हो आप? नहीं करते हो। आपको ऐसा तो लग रहा होगा कि सर ये वर्ड सारे पता चल गए, अब मुझे एडिटोरियल बहुत सिंपल लगने लग गया, लेकिन एग्जाम में ऐसा नहीं होने वाला। एग्जाम में तो नए एडिटोरियल आएंगे, वहां पे नए वर्ड्स होंगे, फिर से आप अटक जाओगे, तो आप देखोगे कि मेरा इंप्रूवमेंट ही नहीं हो रहा सर, इंग्लिश अभी भी रीडिंग में उतना ही है, मुझे अभी भी उतना ही टाइम लग रहा है। तो this is wrong way. What should be the correct way कि आप ट्राई करें कि पहले आप पढ़ो उसको, और उसमें जो भी वर्ड है ना, एकदम से ऐसे नहीं कि डिक्शनरी लेके बैठे हैं या फिर सीरी को या फिर गूगल को बोल रहे हैं कि मीनिंग बताओ। नो, आप पहले अपने माइंड को लगाओ कि मैं एक लाइन को पढ़ता हूं, देखता हूं उसका मीनिंग कॉन्टेक्स्ट के बेसिस में क्या होगा। That is the exact way जो आपको आज मैं सिखाने वाला हूं। पहले ये हमारा Infinitesimal का Telegram Channel है, अगर आप लोगों ने इसको ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर सकते हैं। एट the rate infiprep करके आप सर्च करेंगे तो आपको ये मिल जाएगा। एल्स आपको लिंक जो है डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है, यहाँ पे सारे अपडेट्स आपको मिल जाते हैं। एडिटोरियल के बारे में बताने से पहले मैं एक वोकैबुलरी के रेस्पेक्ट में कुछ चीजें हैं जो बताना चाहता हूँ। देखो, वोकैबुलरी ना एक माइंड ब्लॉक की तरह बच्चे सोचते हैं कि ये जब तक नहीं हो पाएगा सर तब तक मैं ना रीडिंग कर सकता हूँ, ना मैं अच्छे से लेटर राइटिंग कर सकता हूँ, ना ऐसे राइटिंग कर सकता हूँ, क्योंकि मेरी वोकैबुलरी ही उतनी डेवलप नहीं है।
तो देखो मैं जनरली सोचता हूँ कि vocabulary is divided into two parts, first is common vocabulary and second is expanded vocabulary. Common vocabulary का मतलब क्या होगा, जैसे आपने ये पढ़ा bank preparation by Rajan Jha sir, तो क्या आपको ये समझ आ गया? ज्वाइन टेलीग्राम जब आपने पढ़ा तो क्या आपको समझ आ गया? हाँ। तो कुछ ऐसे वर्ड्स हैं जो हमारी कॉमन वोकैबुलरी का पार्ट है, जो हम डे टू डे यूसेज में यूज करते हैं। आप जैसे मान लीजिए कि कोई फ्रेंड के साथ इंग्लिश में कन्वर्सेशन करते हो तो आपको ऐसा रहता है ना, या टाइटल जब आप पढ़ते हो हमारे चैनल पे या फिर किसी भी उस पे, तो टाइटल तुरंत समझ आता है कि इस वीडियो में क्या होने वाला है। तो कुछ कॉमन वोकैबुलरी आपने डेवलप की हुई है ऑलरेडी, उसको मैंने बोला कॉमन वोकैबुलरी। और एक्सपांडेड वोकैबुलरी क्या है कि ऐसे नए वर्ड्स जो जनरली आप देखते हो। अब बच्चे क्या करते हैं कि डेली बेसिस में ना एक्सपांडेड वोकैबुलरी के लिए डेली बेसिस में ऐसे सोचते हैं कि सर पंद्रह बीस वर्ड याद कर लेंगे। नो, मैक्सिमम पांच भी बहुत ज्यादा है। आप दो तीन अगर एक दिन में सीख रहे हैं ना तो वो बहुत ज्यादा है, क्योंकि आपको क्या करना है, एक्सपांडेड को एक्सपांडेड में ही नहीं रखना है, इसको यहां से शिफ्ट करना है कॉमन वोकैबुलरी में, कि आप जो यूज कर रहे थे, जो कॉमन वोकैबुलरी यूज करते हो उसमें वर्ड आया कि नहीं, आपने उसको कभी जिंदगी में यूज किया कि नहीं। बस वही है कि बस याद किया और आज याद किया, एक महीने बाद पूछ रहा हूँ तो एकदम ही याद ही नहीं कि ये पढ़ा भी था आपने, ऐसा नहीं होना चाहिए। इसीलिए नंबर ऑफ वर्ड्स को कम कीजिए, ठीक है, एंड ट्राई कीजिए सर इससे तो हमारा वोकैबुलरी इंप्रूव ही नहीं होगा, क्योंकि डेली बेसिस पे दो ही बोल रहे हो। एग्जाम आज से छह महीने है अगर मान लीजिए, या तीन महीने या दो महीने या एक महीने ही है, तो तीस दिन होंगे सर, तीस दिन में साठ ही वर्ड याद कर पाएंगे। कोई बात नहीं यार, वो बहुत बढ़िया है, नए वर्ड्स ऐड तो हो रहे हैं ना, ठीक है। अब सर अगर बाकी वर्ड्स मुझे नहीं पता होंगे तो कैसे करना है, तो आपको कॉन्टेक्स्ट के बेसिस में पढ़ना है, कॉन्टेक्स्ट के बेसिस में। इससे क्या होगा कि आप खुद अपने माइंड को समझाने की कोशिश कर रहे हो कि इसका पॉसिबल मीनिंग क्या हो सकता है, क्योंकि एक सिंगल वर्ड के बहुत सारे मीनिंग होंगे। अगर आप डिक्शनरी वर्ड, डिक्शनरी मीनिंग ही एक पर्टिकुलर वर्ड का याद करोगे ना, तो एट टाइम्स आप देखोगे कि यही वर्ड का मैंने आज तो ये मीनिंग पढ़ा था, लेकिन इस सेंटेंस में कुछ अलग तरीके से मीनिंग दिया हुआ है, और फिर आप गलत हो, गलत हो जा रहा है आपका एंटोनिम सिनोनिम वाला आंसर। तो ऐसा नहीं होना चाहिए। इसलिए ऑलवेज आप आज से ही ये सोच के चलिए कि मुझे कॉन्टेक्चुअल रीडिंग करनी है, कॉन्टेक्स्ट के बेसिस में पहले मीनिंग समझना है, उसके बाद अगर मान लो कि बहुत ही ज्यादा डिफिकल्ट वर्ड है, समझ नहीं आ रहा है, तो ऐसा हो सकता है कि वो आपके एग्जाम में ही ना आए। अगर उसके बाद भी नहीं सर मुझे इसका मीनिंग जानना है, तब आप अपने डिक्शनरी को खोलिए, गूगल सीरी जिसको बोलेंगे, सारे जगह से आपको मीनिंग मिल जाएगा। बट पहले अगर आप वर्ड सीख ले रहे हैं उसके बाद पढ़ने जा रहे हैं तो ये गलत तरीका है, इसको अभी से ही अवॉइड करें। Alright, so this is your article rain shocks, उसका नाम है। आ जाइए पढ़ते हैं और सिखाऊंगा कि कॉन्टेक्चुअल रीडिंग कैसे करनी है। नए वर्ड्स अगर मिलते हैं तो we will try to first avoid looking at the dictionary, खुद से समझने की कोशिश करेंगे। और जो मैं यहाँ पे सिखाऊंगा इस पैराग्राफ में वही आपका इसका, क्योंकि सेकंड पार्ट भी है, सेकंड आपको पेज में मिलेगा, तो वो आपको वहां पे भी वही चीज अप्लाई करके खुद से देखना है कि मुझे कितनी चीजें समझ आई। ठीक है, आ जाओ देखो, the Indian meteorological department IMD has forecast a bountiful monsoon. तो आईएमडी के बारे में तो आपने सुना होगा, ये कॉमन पार्ट में आपको होना चाहिए वोकैबुलरी में कि आईएमडी होता क्या है, क्या करता है, वो प्रिडिक्ट करता है रेनफॉल वगैरह। तो फॉरकास्ट का मतलब वही है, फॉरकास्ट तो बहुत कॉमन वर्ड है, ये आपके कॉमन वोकैबुलरी में होना चाहिए। अच्छा, क्या किया उसने, तो कुछ मानसून के बारे में बोला है कि बाउंटिफुल मानसून होने वाला है। Let us suppose I don't know bountiful monsoon क्या होता है, फॉरकास्ट तो मुझे कॉमन वोकैबुलरी में था, मैं बॉक्स कर देता हूँ।
तो अभी नहीं कि तुरंत ही जाके डिक्शनरी खोले, होल्ड कीजिए इसको, आगे पढ़िए, क्या पता आपको आइडिया लग जाए। Rainfall from June to September is expected to be 6% more than the 87 centimeter, which is considered to be the average rainfall the country received during these months. ये जो जून से सितंबर का महीना है ना, इसमें कंट्री में ये होता है एक्सपेक्टेड कि एवरेज रेनफॉल आपका 87 सेंटीमीटर होगा, लेकिन अभी क्या बोला गया, 6% ज्यादा बोला गया। इसका मतलब मानसून किस तरह का होने वाला है, ज्यादा होने वाला है। तो बाउंटीफुल का मतलब क्या है, इंक्रीज्ड, हाई इन क्वांटिटी। अब समझ गए, मुझे बाउंटीफुल खोजना नहीं पड़ा, हमने क्या किया, सेकंड लाइन पढ़ा, क्योंकि उससे रिलेटेड कुछ चीज तो होगी ना कि किस तरह का मानसून होने वाला है। पैसेज अगर इस तरह से स्टार्ट कर रहे हैं तो आगे जरूर बताएगा कम है या ज्यादा, वहां से हमें आइडिया लग जाएगा। तो ज्यादा बोल रहा है तो आइडिया लग गया, ठीक है। अच्छा, this is a fairly bold forecast by agency that typically in its April forecast avoid suggesting either surplus or deficit rain. अब देखो ये मत बोलना कि सर डेफिसिट हमें नहीं पता है, डेफिसिट सरप्लस ये आपके कॉमन वोकैबुलरी में होना चाहिए। जो मैं सर्कल करूंगा या बॉक्स में डालूंगा ये कॉमन वोकैबुलरी में आपके होने चाहिए। डेफिसिट आपने सुना होगा, सरप्लस आपने सुना होगा पहले भी। अच्छा, तो क्या बोला गया है कि ये एक बोल्ड फॉरकास्ट है, ये जो प्रिडिक्शन है ना ये बोल्ड है। क्यों? क्योंकि जनरली ये कंपनी टिपिकली इन इस अप्रैल फॉरकास्ट में क्या करती है, अवॉइड करती है ये बताना कि ज्यादा बारिश होने वाली है कम होने वाली है। क्या रीजन होगा वो नहीं सोचना है, क्योंकि हम ये भी सोच लें क्यों रीजन होगा क्या होगा। आपको पैसेज में अगर क्वेश्चन आएगा तो वहां पे नीचे कहीं लिखा होगा, पैसेज के रेस्पेक्ट में ही आपको क्वेश्चन दिया जाएगा, खुद से आपको रीजन बनाने नहीं है। मे बी ऐसा हो सकता है कि वो इसलिए अवॉइड करते हैं कि मे बी गलत ना हो जाए या सही ना हो जाए, ऐसा कुछ जो भी होगा। आगे देखो क्या बोला है, given that temperature in many southern state are soaring and stoking heat waves, the anticipation of bountiful rainfall might sound like a welcome news. क्या बोला गया है कि टेम्परेचर जो है ना इस दौरान इन मैनी सदर्न स्टेट जो होता है वो आपके सोरिंग करते हैं। सोरिंग का मतलब तो समझ रहे होंगे, मैंने इसको ध्यान रखा है रोरिंग की तरह, कि रोरिंग का मतलब बहुत तेज दहाड़ना होता है, तो सोरिंग का मतलब भी टेम्परेचर बहुत ज्यादा रहेगा। और ऐसे भी खुद भी समझ सकते हो। और आप कह रहे हो कि ये जो न्यूज है ना द एंटिसिपेशन, मान लो कि एंटिसिपेशन का मतलब नहीं पता आपको, तो हमने क्या चीज बोली है कि बाउंटीफुल रेन होने वाला है, ज्यादा रेनफॉल होने वाला है। ये क्या होगा, it might sound like a welcome news, एक अच्छी न्यूज की तरह आएगा। तो हमने ये बाउंटीफुल न्यूज रेनफॉल के बारे में क्या किया, प्रिडिक्शन किया है ना, तो एंटिसिपेशन का क्लोजेस्ट मीनिंग क्या होगा, prediction. What we are trying to say, हमने जो एक्सपेक्ट किया था बाउंटीफुल, ये आपका एक वेलकम न्यूज है। क्यों? क्योंकि टेम्परेचर जो इस टाइम है ना, देखो अब मुझे ये मीनिंग समझ आ गया, the temperature in many southern state इस टाइम पे क्या होते हैं, बहुत ज्यादा हाई होते हैं। और उसके लिए क्या होगा, अगर टेम्परेचर बहुत ज्यादा है तो लोग चाहेंगे ना कि राहत की सांस मिले अगर बारिश हो जाए, तो वही यहाँ पे हो रहा है, हीट वेव चलते रहते हैं, बहुत ज्यादा है इस तरह से। अच्छा, देयर, अब देखो यहाँ पे क्या बोला गया, देयर इज हाउएवर, ऐसे स्ट्रक्चर को देखने की कोशिश करो। अच्छा, हाउएवर बोला उसने, क्या मतलब अब डायरेक्शन चेंज करने वाला है, अभी तो बोल रहा था कि बहुत अच्छी न्यूज है। There is however a dark cloud, dark cloud negative word है, टू दिस सिल्वर लाइनिंग, कई बार आपने देखा होगा ना कि जिंदगी में बहुत खराब चीजें चल रही हो, लेकिन एक आशा की किरण मम्मी आ जाती है तो मजा आ जाता है। मम्मी जाके हमें समझाती है कुछ ऐसा तो लगता है कि सब कुछ कितना बढ़िया है। तो that is a silver lining, कि जब एकदम से सब कुछ ग्लूमी लग रहा है उसमें कोई एक ब्राइट चीज आ जाए, उसको बोलते हैं सिल्वर लाइनिंग, है ना। तो आपको क्या बोला कि ये तो बहुत अच्छी न्यूज़ लग रही होगी कि जनरली क्या होता है इस टाइम पे गर्मी होती है, अब ये बारिश का न्यूज़ दिया तो बहुत अच्छा सिल्वर लाइनिंग की तरह काम कर रहा है, लेकिन इसमें एक डार्क क्लाउड है। तो इसका मतलब अब हम निगेटिव डायरेक्शन में लेके जाने वाले हैं इस न्यूज़ के बारे में कि न्यूज़ अच्छी तो है लेकिन इसमें भी कुछ कुछ गड़बड़ी है। ऐसे ये नहीं कि सिल्वर लाइनिंग क्या होता है सर्च करो, नो, ये फ्रेज है बहुत पॉपुलर, ये भी कॉमन वोकैबुलरी में होना चाहिए। Every cloud has a silver lining. जब भी बादल आएंगे ना तो उसके बाद सिल्वर लाइनिंग आएगी, ठीक है। आप लोगों की भी जिंदगी में अभी कर रहे हो ना हासिल, करते रहिए, कुछ ना कुछ जरूर होगा, अच्छा होगा अगर आप सही से दिल से मेहनत कर रहे हैं तो। आगे देखो क्या बोला है, the IMD's climate model suggest करता है a thirty percent chance of excess rain. अब देखो ये जो यहां से यहां तक पार्ट दिया ना, क्योंकि जब मैंने इसको पढ़ा तो मुझे क्या बोला गया कि सिल्वर लाइनिंग में एक लेकिन है, डार्क क्लाउड की बात की गई है, तो कुछ निगेटिव है। तो अब एज ए ऑथर जो भी लिख रहा होगा इस पैसेज को वो अब समझाएगा ना, तो मुझे ये ध्यान रखना कि मुझे आइडिया लग चुका है कि अब आगे क्या बात होने वाली है। अगर बहुत ज्यादा डेटा से रिलेटेड बात होगी तो ये डेटा मैं समझने की तब कोशिश करूंगा जब मैं एक यूपीएससी का एस्पिरेंट हूं। अभी मैं क्या करूंगा, I will try to skim it, मैं ऊपर ऊपर से पढ़ूंगा। क्वेश्चन आरसी में अगर पूछा जाएगा तो मुझे पता रहेगा कि कहाँ पे ये वर्ड एक्सेस रेन या फिर एक्सप्लेनेशन सिल्वर लाइनिंग वाला कहाँ पे दिया गया है। लेकिन अभी हम इसको स्किम करते हुए पढ़ेंगे, रेलिवेंट पार्ट पे ही फोकस करेंगे, एल्स आप ये पूरी चीज रिटेन ही नहीं कर पाओगे और आरसी कैसे कर पाओगे। और इतना डिटेल में पढ़ने जाओगे ना कि हर एक वर्ड का एक्सेस रेन 20% 10% क्या है, बहुत ज्यादा टाइम लग जाएगा। एग्जाम में इसको 3 मिनट में पढ़ना है, समझना है, देन क्वेश्चन के लिए रेडी हो जाना है, समझ रहे? तो उस स्पीड तक जाना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको यह आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि कौन सा इंपॉर्टेंट है कौन सा नहीं। इसीलिए कहता हूं कि स्ट्रक्चर बहुत इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि स्ट्रक्चर में आपको यह पता चलेगा कि देखो अब उसने ना निगेटिव चीज बोली है तो आगे निगेटिव चीज के बारे में वर्णन करेगा वो, और डेफिनेटली करेगा। तो देखो क्या बोला है, the IMD's climate model suggest that a 30% chance of excess rain, कि मॉडल सजेस्ट करता है कि 30% एक्सेस रेन होने वाला है, तो 30% चांस है एक्सेस रेन होने का। अब 30% ये जो एक्सेस रेन है ना उसको डिफाइन किया गया कि ठीक है 30% चांस मैं कह रहा हूं कि एक्सेस रेन होगा, लेकिन एक्सेस रेन होता क्या है, तो it is defined as those rain which is more than 10% of what is usual. Usually जो आपका होता है उससे 10% ज्यादा, ठीक है। लेकिन क्या मुझे ये एक्सेस रेन को डेफिनेशन को याद रखना है? नो, I know कि कहां पे मेंशन होगा, पहले पैराग्राफ में है, आके देख लूंगा। आगे बढ़ जाओ। By comparison its expectation of above normal rain is 31% defined as between 5 to 10% of what is normal. तो देखो यहाँ पे वर्ड अलग अलग लिखे हैं, एक्सेस रेन यहाँ पे बोला गया है, यहाँ पे नॉर्मल रेन बोला, सॉरी अबव नॉर्मल बोला गया है। तो एक्सेस रेन क्या होता है, जिसमें नॉर्मल जो बारिश होती है उससे 10% ज्यादा होता है, और अबव नॉर्मल का मतलब क्या होता है, जिसमें आपकी जो बारिश है वो नॉर्मल से पांच से दस परसेंट होती है, मतलब रेंज में होती है, ठीक है। तो अगर आप डिटेल में इसका समझना चाहते हो तो इतना समझ सकते हो, एल्स आप ऊपर ऊपर पढ़ लो कि ठीक है एक्सेस रेन के तीस परसेंट चांस है, एवर नॉर्मल के थर्टी वन परसेंट चांस है, मतलब बहुत कम डिफरेंस है। दिस स्लिम डिफरेंस, तो अभी हमने देखा कि कम डिफरेंस है, इसका मतलब स्लिम का मतलब क्या होगा, कॉमन वोकैबुलरी में इसको लेके आ जाओ, नहीं है तो क्या होगा सर, बहुत कम डिफरेंस, स्लिम बोलते हैं ना कि स्लिम, लोग अभी एक्सरसाइज कर रहे हैं जैसे स्लिम ट्रिम हो जाए, तो स्लिम मतलब पतला, बहुत छोटा सा डिफरेंस, ठीक है। This slim difference suggest that excessive rain are as likely as merely above normal showers. कि ये जो स्लिम डिफरेंस है ना, ये आपको ये कहने की कोशिश कर रहा है कि जो एबव नॉर्मल है उससे ज्यादा एक्सेस रेन नहीं होने वाला, बहुत ही कम, लाइक एबव नॉर्मल से थोड़ा ज्यादा बारिश होने वाला है ऐसा। मोस्ट ऑफ these rains, अब इसको एकदम डिटेल में समझना कि सर क्या होता है एबव नॉर्मल, कितना ज्यादा बढ़ जाता होगा, कितना कम, उतना नहीं जाना है, बस इतना समझ के आगे बढ़िए। Most of these rains are expected in the second half of monsoon और अगस्त एंड सितंबर, तो ये तो बहुत ईजी है समझना। The IMD's model forecast for this are premised, मान लो कि ये प्रीमाइज्ड वर्ड नहीं पता है, कैसे नहीं पता होगा यार, क्रिटिकल रीजनिंग इतना पढ़ा है, प्रीमाइज तो भर भर के यूज किया है, प्रीमाइज क्या करता है, रीजनिंग बताता है। तो ये जो मॉडल फॉरकास्ट है ये किसके ऊपर है, this is based on a development. ये जो आपने प्रिडिक्ट किया है कि इतना ज्यादा होने वाला है या कम ज्यादा होने वाला है एवर नॉर्मल से, ये किसके बेसिस पे है? आप ये कह रहे हैं कि एक डेवलपमेंट होने वाला है ला नीना का और a converse of El Nina, मतलब ला नीना और एल नीना जो है ना वो कॉन्वर्स है, एक दूसरे का ऑपोजिट है। और एल नीनो के बारे में देखो डिस्कस किया है कि which more often than not result in a decrease in monsoon rainfall. In case आपको नहीं पता है ला नीना एल नीनो के बारे में पता होना चाहिए, इंडिया से बिलोंग करते हो तो। मैंने इसको ध्यान ऐसे रखा हुआ है, ऐसे ये ज्योग्राफी में आता है यूपीएससी में, अगर आपको अगर बहुत देखना है, बहुत डिटेल में पढ़ना है तो उतना डिटेल नहीं, जस्ट इसका नाम याद रख लीजिए। और आप जैसे जीके वगैरह पढ़ते हैं तो मानसून का न्यूज जब आता है ना अप्रैल या लाइक मई में जो भी, तो आपको ये जीके में भी देखने को मिला होगा कि एल नीना क्या होता है, ला नीना, वहां से आपको पता होना चाहिए। इनकेस नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ। ला नीना को मैंने ऐसे ध्यान रखा है कि ये मानसून से रिलेटेड है। ला ले आ भाई ले आ, इंडिया में ले आ, रेन ले आ बहुत ज्यादा, मानसून अगर बहुत ज्यादा होने वाली है तो ला नीना। एल नीनो का मतलब क्या होगा, कम मानसून होगी, भगा के लेके चला जाएगा, ऐसा समझ गए। इस तरह से ध्यान रख सकते हो। इतना ही मुझे रिक्वायरमेंट है, एकदम नहीं कि ये कहाँ हो रहा है, हाँ कहाँ होता है वो जीके का क्वेश्चन बनेगा तो पैसिफिक ओशन में होता है, ये सारी चीजें आप लोग खुद ही पढ़ेंगे, वो मैं आपको नहीं बताने वाला हूँ। लेकिन ये है कि आप इसमें कितना आपको रिक्वायरमेंट है, बस नाम और उसको समझ लेना क्या होता है, एकदम डेप्थ नॉलेज की नो, वो जो यूपीएससी वाले हैं उनके लिए, उनके लिए छोड़ दो। The La Nina is also expected to be aided, aided by a positive Indian dipole characterized by a cooler than normal Indian Ocean in the east as compared to the west that helps bring rain to several states in the southern India. अब क्या बोला गया कि ये जो ला नीना आने वाली है, ठीक है, आ, इसमें क्या होता है, ज्यादा रेनफॉल होता है, ठीक है, तो इसको क्या करेगा, it is expected to be aided by, ये भी एक कॉमन वोकैबुलरी का वर्ड होना चाहिए, ठीक है। जैसे आप बोलते हैं ना कि एड प्रोवाइड करेंगे, ये वर्ड आपने कई बार सुना होगा। गवर्नमेंट ने बोला है कि जो वीक लोग हैं या फिर लाइक फिजिकली चैलेंज लोग हैं उनको एड्स प्रोवाइड करेंगे, मतलब हेल्प प्रोवाइड करेंगे। तो यहाँ पे भी क्या बोला गया है कि ये लानीना तो बारिश होने वाली, इसको और क्या हेल्प करने वाला है, तो पॉजिटिव इंडियन डाइपोल हेल्प करने वाला है। अब ये क्या होता है पॉजिटिव डाइपोल? जो यूपीएससी वाले बच्चे हैं, जो साइंस वाले बच्चे हैं, इसको सोचेंगे क्या होता है, आपके लिए रिक्वायरमेंट नहीं है, आप आगे बढ़ जाओ, इसके बारे में सोचना भी नहीं है। हाँ कुछ है जो हेल्प करता है लानीना, ठीक है। और इसकी वजह से क्या देखने को मिलता है, तो एक कूलर मुझे देखने को मिलता है, क्या देन नॉर्मल, कि नॉर्मल जो इंडियन ओशन का टेम्परेचर से ज्यादा ठंडा मुझे देखने को मिलता है Indian Ocean in the west as compare to the east. अब क्या मैं ये विजुअलाइज करूं, इसके बारे में सोचूं कि वेस्ट में क्या हो रहा होगा, इसमें नहीं, रिक्वायरमेंट नहीं है। क्वेश्चन आएगा तो पढ़ेंगे, एल्स इसको स्किम करो। मैं इसलिए बता रहा हूं कि मेरा काम है आपको पढ़ा देना है कम से कम, नहीं तो बोलोगे सर ये लाइन स्किप कर दिया, मैं रहता तो इसको एकदम आगे आगे पढ़ के चला जाता। जो नया पॉइंट होगा आप पॉइंट के रेस्पेक्ट में पढ़ा करो कि ये पूरा का पूरा पैसेज जो है ना यहाँ से यहाँ तक क्या पॉइंट रख रहा है, तो पॉइंट क्या रख रहा है कि ज्यादा बारिश होने वाली है, लेकिन ज्यादा बारिश में भी एक लेकिन लगा हुआ है, लेकिन बताया गया है, और लेकिन क्या है, तो ये सारी चीजें समझे। ऐसे ट्राई करो पढ़ने का, तब आप नंबर ऑफ लाइक मिनट्स जो है वो आपके दो तीन मैक्सिमम रहेंगे और आप बहुत सारी चीजें अच्छे से समझ भी जाओगे। और क्वेश्चन आएगा तो आप रेफर करोगे, क्योंकि रेफर आपको करना ही पड़ेगा, ऐसा नहीं कर सकता कोई भी बच्चा, ऐसा नहीं होगा जो एक बार पूरा का पूरा पढ़ेगा और उसको सारा याद हो जाएगा, आपको रेफर करना पड़ेगा। तो इसीलिए हम पहली बार जब पढ़ रहे हैं तो will try to skim through, जो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट पता चले, ठीक है। जैसे मैंने इसको पढ़ा कि अच्छा ऐसा कुछ डार्क क्लाउड वाले बात होने वाला है, तो अब इसको मैं जल्दी जल्दी पढ़ूंगा, क्योंकि मुझे एकदम डिटेल में नहीं जाना है कि क्या होने वाला है। पूछेगा क्वेश्चन तो कर लेंगे, समझे। अब आप लोगों का काम है कि यहां से यहां तक इसको पढ़ें। मैंने जैसे पढ़ा है, आई ट्राइड की जो भी वर्ड के मीनिंग है वो भी हम लोग खुद से सोचें, कॉन्टेक्स्ट के बेसिस में सोचें, ऐसे आपको एक्चुअल में करना चाहिए। इंस्टेड ऑफ कि पहले हम लोग डिक्शनरी के सारे वर्ड कर लें, तब तो कुछ सीख ही नहीं पाओगे आप, नया कुछ वोकैबुलरी आपका जनरेट ही नहीं होगा। आज से आपको क्या पता बाउंटीफुल जो है याद ही हो जाए, कॉमन वोकैबुलरी का पार्ट बन जाए, है ना। तो इसको आप लोग पढ़ेंगे उस तरह से। और अगर कोई एक नया वर्ड लगता है आपको, आपने उसका मतलब अगर निकाल लिया है कि सर मुझे कॉन्टेक्स्ट के बेसिस पे पता चल गया, जैसे बॉल्स्टर है मान लीजिए, ठीक है, ये वर्ड वैसे जनरल वोकैबुलरी में आपको कॉमन वोकैबुलरी में होना चाहिए, अगर नहीं पता है तो आप कैसे इसका मीनिंग तक पहुंचे हो वो अगर आपको समझ आया तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और ये सेशन में जो मैंने बात कही अगर आपको सही लगती है या गलत लगती है तो उसके बारे में भी बताइएगा। अगर ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों के साथ। Thank you so much and all the very best.